रोय धोय राजी भय नाच कूद होय खुसाल काड है अपने अवगुण ले जबराईल संग हाल प्राणधार आत्मसंबन्दी सुन्दर साजी कल की चर्चा में हमने उधैपूर का प्रसंग सुना कि उधैपूर में किस तरह से मुकंद दाश जी और सेख बदल जी दिल्ली से पहुँचे कैसे दोनों ने अपने अपने हिसाब से सेवा की किस तरह स्रीजी के आदेश पर मुकंद दाश जी ने जरगापंत के जो आचारिय थे लाधू मसानी उनको जगाया किस तरह से वहां के राणा तक स्रीजी की बात पहुँची कैसे राणा के भेजे गए पंडित स्रीजी की परिक्षा लेने गए किन्तु स्वयम ही स्रीजी के कुछ प्रश्णों को सुनकर परेशान होकर आये किस तरह से उन्होंने निंदा की और कैसे सुन्दर साथ में अंदर ही अंदर पनप रहे मत भेद को समाप्त करने के लिए सभी सुन्दर साथ को एक जैसा वस्त्र जिसको फकीरी भेश कहा है विरक्त का वेश स्रीजी ने सबको धारण कराया अब आगे कह रहे हैं इन समें दयाराम चंचल गंगाराम जो सुन्दर साथ औरंग्जेप के दरवार में गए हुए थे 12 सुन्दर साथ सबका नाम हम सबको लगभग उपता ही है याद ही है उनमें से कल के प्रसंग में हमने कुछ सुन्दर साथ का नाम सुना था पर जो दिल्ली के इस्थानिय सुन्दर साथ थे दयाराम, चंचल, गंगाराम, बनारसी चुकि इनके घर वाले दिल्ली में ही रह रहे थे तो अपने अपने घर से विदा लेकर की स्रीजी के चरणों में पहुँचे इसी तरह से सूरत से मोहन जी चत्रभुज जी भी आए स्रीजी के चरणों में प्रणाम किया और यहां एक पठान सौदागर आया जिनका नाम था इनायत खान उनके साथ में मुराद खान, अब्दुलनवी, अलादाद खान, यार खान, उस्मान खान, हसन खान, ऐसे बहुत सारे लोग थे और इन में से एक विक्ति है उनका नाम है अवल खान इन्होंने स्रीजी की थोड़ी बहुत चर्चा सुनी और सुनकर नूर महम्मद को पूछा क्योंकि नूर महम्मद पहले स्रीजी से मिल चुके है नूर महम्मद से पूछा कि यह जो वैरागी है इनकी वास्तविक्ता मुझे बताओ कि इनकी वास्तविक्ता क्या है और यदि तू इनकी पहचान को छिपाएगा तो मैं जब न्याय का दिन होगा जिसको सात्वा दिन कहा जाता है या रोज ए महसर करके कुरान में लिखा हुआ है उस न्याय के दिन मैं तुम्हारा दामन पकड़ूंगा और दामन पकड़कर इंसाफ हमागूंगा इसलिए मुझे इस बात का स्पष्ट जवाब दो कि ये फकीर ये साधू कैसे है तो नूर महम्मद ने कहा कि ये धर्म के सच्चे प्रवर्तक है और जिस कुरान को हम पढ़ते हैं जिस कल्मा को हम पढ़ते हैं उनका रहस्य इनके पास है जो हकीकत और मारिफत का जियान है वो इनके पास है और उन्होंने इस ज्ञान को जाहिर करने के लिए जन जन तक पहुचानने के लिए कमर माधा है अर्था अपनी तयारी की है अब अवल खान उनकी अंदर परमधाम का अंकुर था तो सुनते ही हकीकत और मारिफत की बात सुनते ही उनमें इमान आया और आकर स्रीजी के चरणों में प्रणाम किये और एक चाबुक होता है घोडे को तेजी से दोड़ाने के लिए चाबुक मारा जाता है तो वो चाबुक लेकर के अपने सरीर में मारने लग गए प्रायस चित करने के लिए कि इतने समय तक हम कहां थे इतने समय तक हम गलत रास्ते बर थे स्रीजी ने उनको रोका और अपने पास बैठाया जब ये घटना हुई उस समय स्रीजी मुकुन्जदास जी को मुख्य बना कर पट दर्शन का काम करवा रहे थे पट दर्शन का काम मतलब जैसे हम लोग नक्सार देखते हैं अभी मृत्यू लोग से लेकर परमधाम तक किस तरह से ये चौदा लोगों सेयुक्त अश्टावरण सेयुक्त ब्रह्मान है निराकार का मंडल है कैसे इसके बाद अव्यक्रित सबलिक केवल और सत्सुरूप है इन चार इस्थानों में अव्यक्रित में क्या क्या है सबलिक केवल सत्सुरूप में क्या है इसके बाद सरवरसागर से किस तरह से चलते हुए हम रंग महल तक पहुंचते हैं ये सारी जो वृत्तान थे जो सारा इसको नक्से के रूप में बनाया जा रहा था जिसको पट दर्शन कहा है तो मुकुंद दाह जी को इस विभाग का अध्यक्ष बनाया गया कि आप मुख्य रहेंगे और नक्सा बनवाने का काम कराएंगे तो कुछ पठान मिलकर स्री जी के दर्शन के लिए आए उन्होंने कुरान से संबंदित कुछ बाते पूछी जिसमें जिस विशे में स्री जी ने चर्चा की तो एक व्यक्ती ने प्रस्न किया क्या कहता है कि हमारे तुम कहो कलमा रसूल का तो हम होवे तुम्हारे एता चाहता था कहते हैं कि मैं केवल इतनी परिक्षा लेना चाहता हूँ आपकी कि यदि आप कलमा पढ़ लें जैसे मुसल्मान कहते हैं न जाहरी रूप से ला इलाह इलिला मुहमद रसूलिल्ला तो स्री जी को कहते हैं कि यदि आप ये कलमा पढ़ ले तो मैं आपका हो जाऊंगा तो मैं आपके चरणों में फिदा हो जाऊंगा अब स्रीजी को जोस आया उन्होंने कहा कि मेरे और मुहम्मद के बीच में आने वाले तुम कौन होते हो कि अब तुम हमें सिखाओगे कि क्या पढ़ा जाए क्या न पढ़ा जाए अब अबवल खान को भी जोस आया तो उन्ह सब का जोस देख करके ये जो केवल परिक्षा लेने के लिए आये थे ये सारे मुसल्मान वहां से भाग गए अब वहां से तो भागे लेकिन अपने अपने घरों में जा करके सोर मचाना शुरू कर दिया अर्थाथ सुन्दर साथ की निंदा करना शुरू किया कि ये तो ऐसे लोग हैं हिंदू होकर कुरान की बात करते हैं इस तरह की बातें उन्होंने शुरू की अब एक दिन सुन्दर साथ रासलिला के किर्तन का गायन कर रहे थे उधर जो उधैपुर का राणा था वो श्री जी का दर्शन करने के लिए आया ऐसे ही दूर से ही क्योंकि पंडितों ने बता रखा था कि उनका दर्शन नहीं करना है लेकिन बहुत सारे लोगों से प्रसंसा भी सुनी थी तो वो दर्शन करने के नाम पे आया लेकिन क्योंकि उसको बहका रखा था दूसरे लोगों ने तो मूँ छिपा कर दूर ही खड़ा रहा दूर खड़े होकर रासलिला का गायन करते हुए सुन्दर साथ को देखा अब क्योंकि उसमें उतना ही अंकूर था फल उतना ही लिया अब देखिए स्री लालदास जी इस प्रसंग में कहते हैं कि यह कैसी बिड़म बना है कि एक तरफ अवल खान जो एक मुसलिम है उसको तो स्रीजी के स्वरुप की पहचान हो रही है और दूसरी तरफ राणा, राज, सिंग, हिंदू परिवान में होते हुए भी हिंदू राजा होते हुए भी क्योंकि पंडितों ने बहकाया है इसलिए वो स्वरुप की पहचान नहीं कर पा रहा है कहते हैं इनों के दिल में सक रहे, राणा के दिल में संसे रहा, ल्याया इमान अव्वल खान, तिन सो मस्करी करे, भई इनको पूरी पहचान, एक तो, राणा राज सिंग, अव्वल खान की ये कह करके मजाक उड़ाया करता था, कि देखो तुम तो हिंदू बहिरागी के उप पर इमान लिक करके आये हो, तुम्हें एक हिंदू बहिरागी के अंदर अल्ला ताला नजर आ रहे हैं, इस तरह से वो मजाक उड़ाने लगा, इस समय, अमराजी नाम के एक व्यक्तिनी स्रीजी से तार्तम ग्रहन किया, वे राम सिंग गंगा के घर में रहा करते थे, और स् मीठी लगी चर्चा, पहचाना परवर दिगार, उनको स्रीजी की चर्चा बहुत ही मधूर लगी, आनंद दायक लगी, और स्रीजी के स्वरुप के उन्होंने पहचान करी, स्री महमती जी कहते हैं कि ये उदैपुर की ताल की बीतक को याद कीजिए, फेर कहों उदैपुर की जो बीतक बुनियाद, अब आगे उदैपुर में होने वाली और भी कुछ घटनाए हैं, जिनकी बीतक का में वर्णन कने जा रहा हैं, अब क्यूंकि ये तो ताल का प्रसंग था, उदैपुर के ताल से चलकर स्रीजी, पुनह उदैपुर शहर में एक हवेली में पधारे वहां सभी सुन्दर साथ आकर के स्रीजी से मिले और आनन्दित हुए, इसी समय सूरत से गोवर्धन भटजी आये, उनके साथ में उनकी पतनी धौली भाई भी थी, और उन्होंने आकर के स्रीजी के चरणों में प्रणाम किया, अब ये वो समय था कि औरंग जेब ने वहां के राणा पर आकरमण कर दिया, सीधे नहीं, पहले कभी भी आकरमण किया जाता था, तो पहले दूद को भेजा जाता था, क्योंकि युद्ध से लगबग लगबग शुरुआत में हर को ही बचना चाहते हैं, सत्रों की तैयारी कितनी है, अपना कितना नुक्सान हो सकता है, सब ध्यान में रखते हुए, तो राणा के पास औरंजेब बादसाह ने एक मथूरिया नाम की अपने सेना पती को अजमेर से भेजा, क्योंकि उस समय औरंजेब अजमेर में था, और उसने ये कहलवाया, कि देखो, अगर तुम मेरे धर्म में, मेरे दीन में सामिल हो जाते ह मतवा, इसलाम स्विकार कर लेते हो, तो मैं तुम्हें पांच परगना दे दूँगा, पांच परगना मतलब आज के ही सबसे समझ लीजे, तो जीला समझ सकते हैं, कि पांच परगने का राज्ये में तुम्हें दे दूँगा, लेकिन यदि तुमने स्विकार नहीं किया मेर इस सर्थ को या तो मुसल्मन बन जा और पांच परगने का राज्य स्विकार कर लो या फिर मुझसे युद करने के लिए तयार हो जाओ अब इस बात को लेकर मथूरिया को आदेश दिया था मथूरिया ने गरिबदास नाम की पुरोहित को दूद बना कर भेजा अब गरिबदास पहुँचा दरबार में तो राणा राज्य सिंग को बोला कि औरंजेब का ये ये संदेश है कि या तो आप मुसल्मान मन जाएए और आपको पांच परगने मिल जाएंगे नई तो आप युद करने के लिए तयार हो जाएए अब ये प्राचिन काल सही ये नियम है कि जो दूद होता है उसको अवध्यम आना जाता है अवध्यम मतलब उसको मारना नहीं चाहिए तो राणा राज्य सिंग ने कहा बहुत गुस्सा आया राणा को कि ये एक हिंदू पुरोहित हो करके मुझे धर्म परिवर्तन की बात कर रहा है उसने डाट कर कहा कि यदि तू पुरोहित नहीं होता तो मैं तुम्हारा सर उड़ा देता तुम्हें सरम नहीं आती कि तुम्हें एक हिंदू पुरोहित होकर के मुझसे धर्मपरिवर्तन की बात करने आये हो और अपने सैनिकों से आदेश दिया कि इस पुरोहित को धक्का देकर बाहर निकाल दो और कहलवाया कि जाकर कह देना ओरंग्जेब से कि अभी राजपुतों के तलवार में जंग नहीं लगी है अब पुरोहित को वहां से निकाल दिया दूत तो चला गया लेकिन इधर ओरंग्जेब के आकरमण के भाय से सब में हलचल मच गई और वहां जो पंडित थे उन पंडितों ने राजा को स्रीजी के विरुद्ध भढ़काना शुरू कर दिया कि देखो हम तो कहते थे हमें तो लगता है कि ये जो साधू है स्रीजी की तरफ संकेत करते हुए कि ये जो साधू है इनके पीछे-पीछे ही औरंग्जेब आया है ये औरंग्जेब के भेजे हुए ही दूत होंगे वरना इस से पहले ऐसा क्यों नहीं हुआ था इस तरह से वे भड़काने लग गए तो अब राजा ने स्रीजी तक संदेश पहुचाया कि यहां तक आप यहां से आप लोग निकल जाईए स्रीजी ने कहलवाया कि देखो आपको चिंता करने के आउसिकता नहीं है औरंग जिब से हम बात कर लेंगे अब कयामत का समय बहुत नजदेक आ गया है हम औरंग जिब को कयामत का संदेश देंगे आपको किसी भी तरह से डरने की आउसिकता नहीं है बातचित करने के भी आउसिकता नहीं है हम ही बात करेंगे और धर्म ग्रंथों से उसको समझाएंगे अब इस बात को सुनकर राणा क्या कहता है कि देखें हम इतने पात्र नहीं है इस बात के हम इतने लायक नहीं है कि यह जो संदी प्रस्ताओं है जब तक चलता रहे जब तक आप लोगों का विचार वीमर्स आप लोगों की बात चीत चलती रहे तब तक हम लोग नहीं समाल सकते क्योंकि पहले क्या था नियम कि यदि कोई संदी प्रस्ताओं रखता है तो प्रस्ताओं रखने वाला व्यक्ति दूसरे राजा के सभी सैनिकों का खर्चा वहन करता था जितने दिन तक संदी प्रस्ताओं चल रहा है इतने दिन तक खर्च वहन करना पड़ता था तो इसलिए राणा राज सिंग ने कहलवाया कि हमारे पास इतने संसाधन नहीं है कि जब तक आप लोगों की धर्म चर्चा चले तब तक हम औरंग जिब की इतनी बड़ी सेना का खर्च उठा सके इसलिए आप यहां से चले जाइए अब पास में जो पंडितों का सम्मुव था वो राजा को भटकाने लगा कि यह लोग जूठे हैं इन ही लोगों की वज़ेश से औरंग जिब आ रहा है कोई कहता था कि इनको निकाल दीजियें यहां से कोई कहता था कि इनको लूट लेना चाहिए राणा सब सुन रहा है पर जवाब कुछ नहीं दे रहा है प्रतिक्रिया कुछ नहीं दे रहा है पास में एक और अधिकारी थे दरवारी उनका नाम था राणा भीमसें उन्होंने जब ये लूटने की बात सुनी तो राजा से कहा कि देखे महराज यदि हम हिंदू होकर के हिंदू वैरागियों को साधूं को लूटेंगे तो हमारी बदनामी होगे ये लूटने वाला जब प्रस्ताव है आप मन में सोचना भी नहीं और राणा ने कोतवाल को कहे करके भिजवाया कि आप लोग यहां से दो-चार दिन के लिए कहीं बाहर चले जाएगे जब सारा माहोल शांत हो जाएगा जब औरंग जेब की सेना यहां से वापस चली जाएगी तो आप लोग वापस आजाएगा स्रीजी ने विचार किया कि सायद यह मूल स्वरुब का हुक्म है इसलिए उन्होंने सुन्दर साथ को भी कहा कि अब हम यहां से जाना चाहिए और वहां के जो उदैपूर के रहने वाले सुन्दर साथ थे उन सब को भी कहलवाया कि देखो उदैपूर पर संकट आने वाला है उदैपूर पर संकट के बादल चाह रहे हैं हो सके तो आप लोग यहां से चले जाईए और अब क्यूंकि सभी सुन्दर साथ ने फकिरी वेश धारण कर लिये थे तो पहले कि जितने भी वेश भूसा थी जितने भी आबूसन इत्यादी थे वो सारी सेवा उन्होंने वहां रहने वाले जो स्थानिय निवासी थे स्थानिय सुन्दर साथ थे उनको दिया और इतने में कोतवाल ने दुबारा संदेश पहुंचाया और कहा कि राणा ने आपको यहां से जाने का हुकम दिया यहां जाने की प्रार्थ न की है श्रीजी ने भी कह दिया कि अब हमें यहां नहीं रुकना है इस समय महा सिंग जी जो उधयपुर के ही रहने वाले थे श्रीजी का दर्सन करने के लिए आये स्रीजी ने अपने पुराने जितने भी पहले के पहने वे वस्त्र ठे उनमें से, उनको सीरो पाउं पहना करके सिर से पाउं तक पहना करके सम्मानिद किया, और कह दिया कि हम तो आपके मुलक से जा रहे हैं, पर आप लोग भी अब यहां नहीं रह पाओगे, हो सके तो यहां से चले जाना और राणा के जितने भी मंत्री थे कर्मचारी थे और जितने भी सुंदर साथ थे जिनोंने स्रीजी की पहचान की थी उन सब को स्रीजी सहित सुंदर साथ ने सीरोपाओं पहनाया और स्वयम क्या पहना पहने चीरक बस्तर सब सरगुन दिया डार हुए चलने को तैयार छोड़ा कार विवहार निर्गुण वस्त्र उन्होंने पहना और वहां से चलने के लिए तैयार हो गए देखिए निर्गुण वस्त्र और निर्गुण आहार की हम बात करते हैं ना निर्गुण वस्त्र और निर्गुण आहार का तात्पर ये क्या होता है हमें कई बार लगता है कि जो सतोगुणी आहार है जो सात्विक आहार है उनकी बात हो रही है या वस्त्र कौन से होने चाहिए कोई निख्चित नहीं है पर वास्तविकता ये है कि जो हम निर्गुण कि तामसिक ना हो तामसी भोजन किसको कहा जाता है गीता में स्रीकृष्ण जी ने इसकी बहुत सुन्दर व्याख्या की और कहते हैं यात यामम गतरशम पूर्तिम परियोशितम चयत उचिस्ठम अपी चामेध्यम भोजनम तामसम प्रियम जिसका रश जल गया हो जूठा हो तथा जो अखाद्य हो जो मानस है मचली है अंडा इत्यादी तो ये सभी तामसी भोजन में आते हैं फिर राजसी भोजन क्या होता है तो स्रीकृष्ण जी कहते हैं कटू अमल लवन अति उष्ण रूक्ष्य तिक्ष्य विदाहिना आहार राजसस्यस्टा दुख सोकब है अप्रदा जिसका स्वाद अत्यंत कड़वा हो खट्टा हो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा नमकीन हो और गर्मा गरम खाना हो मसालेदार हो या फिर जो सूख गया हो जैसे हम लोग कई बार क्या करते हैं पॉपकॉर्ण खाने की वो प्रवृत्य है ना वो भी राजसी भोजन में आता है और जो बहुत ज्यादा जलन करने वाले तीखे भोजन है जिसको खाने से दुख, शोक और भय होता है ऐसे जो भोजन है वो राजसी भोजन में आता है और सतोगुणी भोजन में क्या आता है जो मधुर है जिसमें रस है जिसको खाने से जो स्निक्द है जिसमें चिकनाहट है तो ये कुछ जो भोजन है, इनको सतोगुणी भोजन की स्रेने में रखा गया है परन्तु जो निर्गुण भोजन है, निर्गुण भोजन का तात्पिर ये है कि तामसी तो बिल्कुल ही हटा ही दीजिया, तमोगोडे और रजगोणी लेकिन सतोगुणी भोजन भी उतना खाया जाए जितना हमारे सरीर को चलाने के लिए जीवन यापन करने के लिए परियाथ हो जैसे उदारण के लिए खीर है खीर तो मीठा है उसमें दूद है, चावल है और सक्कर अथवाचीनी है उस हिसाब से देखा जाए तो ये तो सात्विक भोजन में आना चाहिए लेकिन ये भी यदि जरूरत से ज्यादा खाएंगे तो ये तामसी बन जाता है तो भोजन मात्रा का भी ध्यान रखना चाहिए और जहां तक सवाल है निर्गुण भोजन की तो ऐसा भोजन जो हमारे शरीर को चलाने के लिए है जिसने हमारी जीवा को अपने वश में नहीं किया है ऐसा भोजन निर्गुण भोजन कहलाता है इसी तरह से जो निर्गुण वस्त्र है निर्गुण वस्त्र भी कुछ ऐसे ही है देखिए दो प्रकार की वस्त्रों की बात की जाती है एक जो सन्यासी है सन्यासी विक्ति भगवा वस्त्र धारण कर लेता है क्यों? क्योंकि जो भगवा रंग है वो अगनी का प्रतिक है हमेशा उर्दो गमन का ज्यान का प्रतिक है लेकिन अवैदिक मान्यता में ब्रह्मचारी और वानप्रस्थी विक्ति के लिए सफेद वस्त्र, स्वेद वस्त्रों को पहनना ही निर्धारित किया गया है स्वेद इसलिए कहा जाता है कि स्वेद रंग में संसार के सभी रंग समाहित है दुनिया के सभी रंगों को मिला दिया जाए तो सफेद रंग बनता है तो ये पूर्णता का प्रतीक है तो वस्त्र कैसा भी हो लेकिन हम यदि उसका मुह कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि इसको निर्गुण कहा जाएगा तन ढकने के लिए और किसी विशेश लक्षन को निहित करते वे जो वस्त्र पहनते हैं वो निर्गुण वस्त्र की स्रेणिये में आता है हमारे समाज में वैसे तो विबिन वस्त्र है मैं किसी वस्त्र को अच्छा और किसी को बुरा नहीं कह रहा हूँ पर हमारे समाज में जि सफेद वस्त्र में बंद जाए कि सफेद कपड़ा पहनने सही जागनी होगी अन्यता नहीं होगी तो फिर ये भी मुझे नहीं लगता कि निर्गुण की स्रेणी में आएगा किसी भी तरह की कटरता हमें नहीं पाल लेनी चाहिए जब हम वाणी में कहते हैं कि वेश भासा जि के लिए सहायक या बाधक हो सकती है हां जहां ड्रेस कोड की बात आए तो हमें उस इस्थान के उस इस्थान की परंपरा के हिसाब से ड्रेस कोड का ध्यान रखना चाहिए बहुत अधिक भड़किले वाले वस्त्र भी नहीं पहनने चाहिए और बहुत अधिक वातावरण की विपरीत वस्त्र भी नहीं पहनना चाहिए आज हमारे यहाँ जीन्स इत्यादी का कल्चर है जहाँ सरदी हो धंडा वाता वरण हो वहाँ के लिए तो ठीक है लेकिन हमारे यहाँ जैसा जीन्स आस्ट्रिलिया में यूएस में, कैनेडा में या यूरोपिय देशों में पहना जाता है वैसा पहनने की आओ सिक्ता यहाँ पर नहीं है उसका उल्टा नुकसान ही है सारी रिक रूप से बाकी तो मुझे नहीं लगता की कोई वेक्ति केवल सफेद कपड़ा पहन करके आध्यात्मिक बन जाएगा वेसबूसा से कोई वेक्ति आध्यात्मिक नहीं होता है अब सब सुन्दर साथ ने फकीरों का वैरागियों का वेसधारण किया है अपने पास जितने भी वस्त्र इत्यादी थे बरतन थे दूसरे और ग्रिहस्त जीवन में प्रयूक्त होने वाले जितने भी संचादन थे वो सभी संचादन उनने वहां के निवासियों को बांट दिया और स्वयम तुम्बा, गुदड़ी इत्यादी लेकर सब सुन्दर साथ को प्रणाम करके उधैपूर से निकल गए अब उधैपूर में जिन सुन्दर साथ ने तारतम ग्रहन किया उनका नाम यहां पर ले रहे हैं जिन में लाधू मसानी है मंगल जी है, किसव दासे बेनी दास है, प्रेम दास जगना तित्यादी अनेकों सुन्दर साथ है पचासों सुंदरसात के यहां पर नाम लिखे गये हैं सबका नाम में न पढ़ते भूए अब आगे बढ़ रहा हूँ कहते हैं यामे कोई आगे, कोई पीछे, आए बीच इसलाम इन में से कुछ लोगों ने पहले तार्तम लिया, कुछ लोगों ने बाद में तार्तम लिया कुछ लोगों ने समझ करके लिया किसी ने देखा देखी केवल स्री जी का दर्शन करके ही लाब लिया और कहते हैं जब सुल्तान चड़ा राणे पर तब भागा सारा देश जब औरंग जेब ने उदेपुर में आकरमन किया तो उदेपुर के सभी लोग जगह जगह पर भागते फिरे तब उहां से निकलने पड़ा जुदे जुदे दर्वेश दर्वेश कहते हैं वैरागी को अब वहां से वैरागी के भेश में स्रीजी सहित सुन्दर साथ को अलग-अलग जगहों पर निकलना पड़ा उदेपुर से चलकर स्रीजी रामपुर नामक गाओं में पहुंचते हैं और उसके पास ही दुदलाई नामक एक छोटा सा गाओं था जहां पूरण दास चारण नामके विक्ती रहते थे अब स्री लालताश जी कह रहे हैं कि ये उदेपुर की भी तक थे अब मैं आगे मंद सोर की भी तक बताने जा रहा हूँ क्या कह रहे हैं अब कहों मंद सोर की आए उदेपुर से चल अब स्रीजी साहिब सुन्दर साथ के साथ उधेपूर से चल के मंदसोर पहुँचे और उधर जब नौरंग चड़ा राणे पर हुआ मुलक चल विचल जब औरंग जेब ने राणा राज सिंग पर आक्रमन किया यहाँ नौरंग क्यों लिखा है क्योंकि मैंने इतिहास में पढ़ा था कि औरंग जेब पैदा हुआ गुजरात की दाहोजिले में और मुझे लगता है कि किसी हिंदू परिवार ने ही उसका पालन पोश्ण किया होगा पहले तो उसके बच्पन का जो नाम था वो नौरंग बिहारी रखा गया था पहला नाम औरंग जेब के बच्पन का नाम तो यहां पर वही बात कर रहे हैं कि उन्होंने आक्रमन किया अब पूरा उदय पूर चल विचल हो गया सब लोगों में हाहा कार मज गया ये संबद था 1736 समाप्थ हो करके 37 का समय लगा था और स्री जी पहुँचे मंद सौर में इस समय जो स्री जी ने फकीरी वेस धारण किया है अब पहले स्री लालदास जी उस फकीरी वेस का वर्णन करने जा रहे हैं और कहते हैं सोभा छब सरूप की वारो कोटक रूप कहते हैं कि उस समय जो स्रीजी की सोभा है और सुन्दर साथ की जो सोभा है उस सोभा के आगे करोणों सुन्दर रूप भी फीके लग रहे हैं ये एक अलंकार है जो फकीरों की या वैराग्यों की वेशबूसा है उसकी सुन्दरता का यहां वर्णन कर रहे हैं क्या कहते हैं गोटा सोभे सिरपर स्रीजी के सिरपर एक कपड़ा बंधा हुआ है उस बंधे हुए कपड़े को गोटा कहा जाता है और उपर कन धपी और उसके उपर उनी के धागे से बनी हुई कंधपी है कंधपी किसको बोलते हैं ऐसी टोपी जिससे कान धखा जाए उसको कंधपी कहा जाता है और श्रीजी उस कंधपी अथवाटोपी को अपने सिर्पधारण करते हैं अति सुन्दर तीलक बन्यों दोए रेखा बीच बिंद श्रीजी ने अत्यन्त सुन्दर चंदन लगा रखा है चंदन का तीलक उसमें कैसी आकरिती कैसी है कि दो पतली रेखा है और उने रेखाओं के बीच में एक छोटा सा बिंदु है यह तीलक सफेद गोपी चंदन का है दो प्रकार के चंदन बताये जाते हैं एक गोपी चंदन जो सफेद है और दूसरा रक्त चंदन जो लाल होती है तो स्रीजी ने सफेद गोपी चंदन का तिलक लगा रखा है और उनका मुख मानो चंद्रमा के समान प्रकाशित और सुषोभित अत्यन्त सुंदर सुषोभित हो रहा है। स्रीजी ने कानों में दो स्रवणी तथा कंचन के दो बाले सुषोभित कर रखें अर्थात का सोने के दो बाले उन्होंने पहने हैं जो की अत्यन्त सुषोभित हो रहे हैं। अब देखिए इसमें स्रीजी ने किसी एक विशेश संप्रदाय की वेशबुसा को नहीं पकड़ा है। जो कान में बाली पहनने की प्रक्रिया है या जो प्रवृती है वो नाथुपंथ के योगियों में होता है। स्रीजी ने किसी एक संप्रदाय के बंदन में बद करके कोई भी कारिया नहीं किया है। तो अब दो कंचन के बाले उन्होंने धारण किये अत राजत छब प्यार के राजत मतलब राजरी दिप्तव धातों से राज शब्द बना है अर्थात अत्यंत प्रकासवान उसको राजत कहा जा रहा है अर्थात सुसो भीत हो रहा है। और लगा प्यार फकीरी से स्रीजी को इस फकीरी वेशबुसा से अत्यंत प्रेम हो गया है। क्या केते हैं? आगे कह रहे हैं पहनी कंठी तुलसी की और बड़ी माला चार। स्रीजी ने गले में तुलसी की कंठी पहनी है। कंठी किसको बोलते हैं? जो बिलकुल कंठ से चिपका हुआ है। ऐसी माला को कंठी कहा जाता है और बड़ी-बड़ी चार मालाएं उन्होंने धारण कर रखिये। अति सोभित अंग मेखली लोई धागे भरी सुमार और उन्होंने उनी के धागों से भरी हुई चादर को भी धारण कर रखा है। अब आगे कहते हैं और गोदड़ी ओढ़न की हाथों लई बनाएं सेली सुमर्नी मुत्त का अंग सोभी तहेताएं। और गोदड़ी ओढ़न की स्रीजी ने अपने हाथों से पुराने कपड़ों की गुदड़ी बना रखिये। और हाथ में सेली सेली जो है वो उनी या रेसम के धागों से बनाई जाती है और इसका प्रयोग जो है वो सूफी संत जो होते हैं वो किया करते हैं। सुमर्नी जो है वो छोटी माला है जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं कि गिन करके किसी अपने आराद्य के नाम का या गायत्री का जब किया करते हैं। तो ऐसे सुमर्नी और मुत्त का छोटी-छोटी माला है उन्होंने धारण कर रखिये। एक हाथ में उनके छड़ी है उपरनी धोती अंगोचा पहरे और बादे कमर उन्होंने आधी धोती को पहना हुआ है और आधी को ओड़ा है कमर में अंगोचा बाद रखा है और कहते हैं एह छबी ब्रह्मान में सोभा सब उपर। श्री जी की यह छबी यह सुंदर्ता इस ब्रह्मान में सर्वो परी है। लोग तंबुरा भी कहते हैं वो होता क्या है तंबुरा बाजे की में बात नहीं कर रहा है जो कुम्णणा होता है जिसकी मिठाई बनाए जाती है उसको तोड़ करके पहले जब वो पुराना या जब वो सुख जाता है तो उसको काट करके अंदर का जो गुदा होता है उसको निकाल लिया जाता है और सुखाया जाता है अब बरतन की तरह वो बन जाता है तो उसको पानी भरने का उससे काम लिया जाता है उसको तुमबा बोलते है तो स्री जी ने एक पात्र वो धारन कर रखा है एक हाथ में और दूसरा जल पात्र कमर में बाहत रखा है क्योंकि देखिए अब एक ही पात्र से आप सोच इत्यादी क्रिया से निवरित नहीं हो सकते और दूसरा जो पात्र है वो पाने पीने के लिए कारी आवस्यक्ता होती ह तो उसका प्रयोग करते हैं और कहते हैं साज सबे जोली मिने राखत काध कमर और स्रीजी ने बाकी जितने भी आवस्यक सामगरी है उनको एक जोली में रखावा जिसे स्रीजी अपने काध पर लटका के रखते हैं स्रीजी के पाओं में पनही अर्थात खडाओं की सुभा है जिसे पहन करके स्रीजी अत्यन्त उल्लास युक्त मस्ति भरी लटकनी मटकनी चाल चलते हैं और संग केतेक मोमिन चलत होत खुशाल और उनके साथ साथ में कई सुन्दर साथ हैं जो अत्यन्त खुश होकर प्रसन आनन्दित होकर के चलते हैं अब देखे ये स्रीजी के फकेरी वेश का वर्णन है इस प्रसंग में कुछ बातें ऐसी हैं जो समझने लायक है कल की चर्चा में भी अन्ति में मैंने एक दो प्रसन रखा था कि यहां तो स्रीजी कंठी पहन रहे हैं तिलक धारण कर रहे हैं तो समाज का एक वर्ग कंठी और तिलक के लिए क्यों विरोध करता है क्यों मना करता है कि कंठी नहीं पहनने चाहिए तिलक धारण नहीं करना चाहिए एक वर्ग का ये कहना है कि ये जो कंठी और तिलक है केवल कर्मकांड है कंठी पहनने की आउसकता नहीं है दूसरा वर्ग ये कहता है कि कंठी तो जैसे एक पतिवरता इस्त्री होती है वो मंगल सुत्र धारन करती है इसी तरह से ब्रह्म्य सुष्टियों का जो मंगल सुत्र है वो कंठी है, कंठी नहीं पहनेंगे तो आत्मजागरिती नहीं होंगी ये दो तरह के विचारधारा है अब इसमें प्रस्ने ये कि सही कौन सा है, गलत कौन सा है देखिए दोनों विचारधारा में गलती है कमी कहा हो रही है हम सिध्धान्त को ढंग से नहीं समझ पा रहे है पहले हम इसके पक्ष की बात सुनते जो ये कहते हैं कि कंठी जो है वो एक पतिवरता इस्त्री के मंगल सुत्र की तरह है, वो नहीं पहनेंगे तो हम पतिवरता नहीं कहलाएंगे ये आत्मजागरिती नहीं हो गें देखें अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले ही सुना कि ये प्रसंग कब का है कि 1736 समाप्तों के 37 लग रहा है ठीक है और श्रीजी के द्वारा कंठी धारन करने का वर्णन अब आ रहा है विक्रम संबद 1737 में देवचंद्र जी की कंठी पहनने का वर्णन कहीं है कहीं भी नहीं है न उन्होंने जिस तरह से आज ये परमपरा रखी जाती है कि तार्तम देते हुए कान में खुस-फु-शाहट करनी है और कन्ठी बात देनी है ये परंपरा कहीं भी तक में नहीं है वानी में कहीं नहीं है अच्छा, यदि कन्ठी पहनना इतना ही अनिवारिय होता, तो हरिद्वार के कुम्ब के मेले में जब निजानन संप्रदाय की पद्धती को बताया जा रहा था वहां कहीं न कहीं ये हमारे संप्रदाय की पद्धती में शामिल जरूर होता और दुसरी बात साहजापुर बुडिया तक पहुचते पहुचते जब वहां मिरगी का दौरा चला था कई सुन्दर साथ का महां धामगमन हुआ लेकिन उनको स्री जी के स्वरुप के पूर्ण पहचान थी तार्तम ज्यान वो ले चुके थे लेकिन कंटी धारन नहीं किया था क्या उनको दुबारा जन्म लेना पड़ेगा कंटी धारन करने के लिए उनकी तो जागनी हो गई अच्छा इंद्रावती जी को राज्जी का पूर्ण रुप से दिदार हुआ हबसे के जेल में सत्रसो पंद्र तो क्या उस समय कंटी बाधा नहीं बनी कंटी नहीं पहना चंदन का भी कोई बढ़न नहीं है तो देखिए जो ये कहते हैं कि जब तक कंटी नहीं पहनेंगे तब तक जागरिती नहीं होगी यह पूरी तरह से आडंबर है क्योंकि जागनी का कंटी से कोई भी लेना देना है ही नहीं इस से पहले भी 1737 से पहले कितने सुन्दर साथ का धाम गुमन हुआ होगा लेकिन जागनी तो उनकी हो गई थी और जो ये कहते हैं कि स्री जी ने कंठी पहनी तो हमें भी पहनना चाहिए अनिवारिय कर देना चाहिए तो उनको मेरा ये जवाब है कि स्री जी के कमर में एक तुम्बा बदा रहता था और एक हाथ में रहता था आप वो भी धारण करें और एक कंठी नहीं रहती थी चार और मालाएं भी रहती थी हाथ में सेली सुमर्णे मुतका भी रहते थे लोगों ने क्या किया विश्यस रुप से गादीपती महराजों ने दो बातें अपना ली एक कंठी का दूसरा कंठपी का यदि कंठी इस तरह से अनिवारिय किया जा रहा है तो फिर कंठपी भी गादीपती ही क्यूं पहने फिर सुंदर साथ भी पहने सबको पहना है जाए यहां तो केवल गादी पती अपनी अलग इमेज दिखाने के लिए अलग से पहनते कि हम अलग है या तो वो भी सब में अनिवारिया कर दिया जाए तो इसलिए केवल कंठी और कंधपी की नकल करने आप परियात नहीं है स्रीजी तो खड़ाओं पहनते जागनी के लिए आठ मैने तक भिख्षाकान भी ग्रहन किया और आज वर्तमान समय में मैंने कई सुन्दर साथ के मुख से सुना कि हमारे जो महाराज है वो तो पहले से यदि उनको बुला ना हो तो पहले सही फिक्स करना बढ़ता है कि एसी कमरा नहीं होगा तो हम नहीं जाएंगे फलाने गाड़ी नहीं होगी तो हम नहीं जाएंगे और फिक्स बजट रखा जाता है कि इतना नहीं होगा तो हम नहीं आएंगे यदि नकल करनी हो तो सारी नकल की जाए केवल ये कहना कि नई श्री जी ने तो ये धारन किया वो धारन किया या तो पूरी नकल की जाए श्री जी एक ही दोती कमर में बाद रहे है और उसी दोती को ओड रहे है वो भी नकल की जाए जैसा चंदन वो धारन कर रहे है वैसा चंदन धारन किया जाए नकल कर रहे हैं तो सारी करनी चाहिए अन्यधा केवल ये कहना कि नहीं स्रीजी ने धारन किया हमें भी करना चाहिए फिर वो गलत हो जाए अब दूसरी बात कि अच्छा इसी प्रसंग को थोड़ा सावर आगे बढ़ाता हूँ जो लोग ये कहते हैं कि कंठी पहने से ही जागरिती होती मैंने कई ऐसे सुन्दर साथ को देखा है या कई ऐसे लोग सुन्दर साथ अपने-अपने घर की बात बताते हैं कि उनको जब कंठी पहना ही जाती है तो ये सिखाया जाता है कि बेटा कंठी पहनने के बाद ये ये नहीं करना, क्या नहीं करना, जो हम तार्तम देते समय कहला, सिखाते हैं ना, कि सराब नहीं पिना है, मांच मचली का सेवन नहीं करना है, चोरी नहीं करना है, जूट नहीं देते हैं एक जगह पर सराब पी लेते हैं और उसके बाद फिर पहन करके अपना काम करते हैं कहते हैं कि नहीं हमने पहन करके नहीं पीए तो ऐसे कंठी का क्या फाइदा वो कंठी तो रोक नहीं पाई ठीक है अब आता हूं में दूसरे विश्य पर अब दूसरा वर्ग यह है जो यह कहता है कि नहीं कंठी नहीं पहनने चाहिए कंठी और तिलक यह करमकांध है देखिए सिद्धान्त यह है कि केवल कंठी और तिलक धारन करने से भी जागनी नहीं होगी और केवल कंठी और तिलक त्याग देने से भी जागनी नहीं होगी किसी को यह लगता हो कि नहीं हमने कंठी और तिलग का त्याग कर दिया तो कर्मकांड छूट गया ऐसा नहीं कर्मकांड का विस्तार बहुत बड़ा है अब प्रस नहीं है कि फिर करें तो क्या करें तो जवाब यह है कि आत्म जागरिती का कंठी से कोई लेना देना ही नहीं है यदि किसी को शौक के रूप में पहन ले कोई मतलब नहीं है ऐसा नहीं कि कंठी आपको चित्वनी में जाते समय आपकी आत्मा को पकड़ करके वापस खीचेगी कि पहनने से कोई नुकसान भी नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि कंठी आपको आत्मजागरिती के राह में धक्का लगा करके जल्दी से परमदाम पहुचा देगी कोई फायदा भी नहीं है यह तो एक जड़ पदार थे हाँ कंठी और चंदन का लाभ इतना है यदि आप सुद् स्टिक के कंठी मिलती है तो उसी की तो मिल नहीं रही है दूसरा चंदन भी यदि आप वास्तों में चंदन रगड करके तिलक कर रहे हैं या पूरे माथे पर भी रंग रहे हैं तब भी फायदा है क्योंकि चंदन में शितलता का गुण होता है आपके मस्टिसक के लिए बह दोनों चीजों का कंठी और चंदन का कोई लाब नहीं है, और हाँ यहां कोई भी इस तरह का तर्क ना दे कंठी और चंदन के संदर में की स्रीजी ने भी धारण किया था, इस विषै में तो मैं पहले ही बोल चुका हूं, मुझे नहीं लगता कि बहुत अधिक व्याख्या करने की आओ सकता है। अब इसी तरह की वेशभुसा बाईजी राजी ने भी धारण की है और साथ में अन्य महिला सुन्दर साथ ने भी धारण की है। देखिए विरक्त वेशभुसा अलग थी। जिसको जो अच्छा लगता होगा है जो मिलता होगा वो पहन लेता होगा। इस रूप से दज्जाल कौन सा है अभी यहां भेद भाव के रूप में पक्षपात के रूप में जो दज्जाल है उस दज्जाल से सभी युद्ध कर रहे हैं। इस तरह से अब फकिरी वेशभुसारण की है भेद भाव सारा समाप्त हो गया। सुन्दर साथ पहुँचे स्री जी के साथ रामपूरा नामकिस्थान में जहां पर पुरण मल चारण का गाम था। वहां के सुन्दर साथ ने इटे बनाकर हवेली बनाने का काम प्रारम किया और इटे मिट्टी वाली नहीं है। कि यह जो बीच में बीम जैसे दिखाई पड़ रहे है ना ऐसे तीन बीम को आप इकठा कर देंगे तो वहां के हवेली का एक बीम बनता है। सोचिए और वो तीन मंजिला है एक मंजिल का घर नहीं है वो तीन मंजिला है और किस तरज पर बना है जो आप चरचनी थोड़ा बहुत भी जानते हैं। तो जब आप चांदनी चोक में खड़ा होकर चांदनी चोक पर खड़े होकर के रंग महल की तरफ देखेंगे तो क्या दिखाई पड़ता है। गया उसको देख करके कि आज तो बहुत सारी मशिनरी है, जैसी भी है, क्रेन है, सामान वगर उठाने के लिए जैक वगर है। उस समय सुन्दर साथ ने कैसे तीनमंजिला घर वो भी इतने बड़े बड़े पत्थरों से खड़े किये होंगे, जो आज भी स्थिर है, साड़े तीन सो साल के बाद भी। यह हुआ कि हमारे सुन्दर साथ में से बीच में किसी ने भी ध्यान नहीं दिया होगा, तो इतने लंबे समय में वो जरजर हो गया है, पर फिर भी उसकी आकरिती देखी जा सकती है, समझी जा सकती है, एक पास में तालाब है, बिलकुल उस हवेली से सटा हुआ। और पहला जो दरवाजा है वो दो भोम का है, और उसी इसाब से छोटे-छोटे दरवाजे बने हुए हैं, जैसे तिसरी भोम से जो जहरोखा निकला हुआ है, छज्जा निकला हुआ हुआ है, उसी तरज पे छज्जा भी निकाला हुआ है, तो एक रंग महल की थोड़ी सी जलक उस हवेली को देखने से मिलती है सुंदर साथ ने वहाँ अपने ही हातों से उस हवेली को तयार किया और उस गाओं का जो मुख्या था उनका नाम था पूरण मल चारण पूरण मल चारण जी की माता जी अब स्री जी की सेवा में उपस्थित हो गई और उनकी सेवा करने लग गए उसी गाओं में अब वहाँ एक बैरिसाल नाम का व्यक्ति रहता था उसके मन में कलियूग अज्यानता दज्जाल लोभ लालचाय उसने सोचा कि इतने सारे साधू हैं विरक्त हैं इनके पास कुछ न कुछ तो होगा तो मैं इनको लूट लूगा वो बैरिसाल वहाँ के राजा का भाई था मन्सूर आज तो जीला है खैर उससमें राज्य के रुपे होगा तो उसने सोचा कि मैं सुंदर साथ इन लोगों को लूटनों वहरागियों को और सुन्दर साथ को जब पता चला कि यह इस तरह से लूटने की बात कर रहे हैं उन्होंने जा करके पूरण मल चारण के घर में निवेदन किया कि इस तरह से लूटने की बात हो रही है तो चारण की माता ने कमर बाध करके तयारी की और बेरे साल को कहा कि खबरदार यदि तुने वैराग्यों की तरफ देखने की भी हिम्मत की बुरी नजर की या तो मैं मर जाओंगी या तुम्हें मार डालूंगी जब इस तरह से धम की दी तो बेरिसाल वहां से लज्जित हो करके काला मू ले करके चला गया अब उस हवेली को छोड़कर स्रीजी सहित सुन्दर साथ मंदसोर गए ये मंदसोर और ये जो गाओं है लगबग लगबग 40 या 45 किलोमीटर का फर्क है इतनी दूरी पर है वहां हरी प्रसाद की हवेली में स्रीजी सहित सुन्दर साथ पहुँचे और अब उसी समय मंदसोर में औरंग जे की सैनिक अलग-अलग जगह पर रह रहे थे साही सेना ने वहां पर पड़ाव डाला सुन्दर साथ वहां पर सनन्द की वाने का गायन करने लग गए जिसको सुनने के लिए सेना का कोई न कोई सैनिक उपस्तित रहता था अब कोई सुनने के लिए आते थे कोई ये जाचर करने के लिए आते थे कि किस तरह के लोग सनन्द या हमारी बात कर रहे हैं तो वहां कुछ पठान आए उन्होंने एक सनन्द का गायन सुना बिना एक मुहम्मद जब ये बात सुनी तो दौलत खान पठान को जोस आया और जोस ऐसा आया कि वो बिना एक महम्मद के अलावा और कुछ बोली नहीं पाया वो हमेशा बिना एक महम्मद, बिना एक महम्मद, बिना एक महम्मद इस तरह से दोहराने लगा इसके अलावा और कोई सब्द अपने मुख से नहीं निकाल पाता था उसकी यह आवस्ता हो गए अब स्रीजी मनसौर में है उधैपुर से एक सुन्दर साथ आए उनका नाम है क्रिपाराम सुन्दर साथ का संदेश निकर के आए उन्होंने प्रात्ना की कि श्रीजी साथ उधैपुर में औरणजेब के आकरमन से सारा देश तरस्त हो गया है हर स्थान पर त्राहीमाम घो गया है त्राहीमाम मतलब रक्षय कीजिए कई सुन्दर साथ हैं जिनके अंग भंग हुए हैं कईयों को चूट लगी है कोई जंगल में जाकर के रह रहे हैं रहने का कोई धंका ठिकाना भी नहीं है तो आप कुछ कृपा कीजिए कि ये जो विपत्ती है वो समाप्थ हो जाए अब इंद्रावती जी की आत्मा जो क्या कहती है अब दुख न देऊं फूल पांखडी देखूं सीतलने तो ऐसा कहने वाले इंद्रावती जी सुन्दर साथ को दुखी देख कर कैसे वो सांध रह सकती थी उन्होंने मूल सुरुप की तरफ ध्यान करके राज्जी से प्राथना की कि राज्जी ये संकट आप समाप्थ कर दीजिए और वहां राज्जी के आदिश से पांच किरंतन आउतरित हुए जिनको हम विरह के प्रकरण कहते हैं वालो विरहरस भिनो रंग विरहमार माणतो वासना रुदन करे जलधार आप उलखावी अलगोई उथयो अम्थी जी कोई हुती तामसियो सिर्दार इस इन प्रकरणों में वैसे तो ये छे प्रकरण है जिसमें एक प्रकरण भूमिका के रूप में है इन छे प्रकरणों में इंद्रावती जी ने इस दुखरुपी माया से निकालने के लिए मूल सुरुप राज्य से पुकार की है कि राज्य हमने वैसे तो इश्क की बाजी खेली प्रेम की बाजी लेकिन इस बाजी में हम स्विकार करते हैं कि हम हार गए हैं माया ने हमको हरा दिया है आप जीत गए हैं क्या कहते हैं हवे हारिया हारिया हूँ कहूँ वार केटले मैं कितनी बार कहूँ कि हम हार गए बस अब इतना कीजिए कि सुन्दर साथ के उपर ये जो कस्ट आया है उसको सबाब्त कर दीजी फिर क्या हुआ तब पहुंची हक को जो प्रार्थना की उन्होंने राज्जी तक पहुंची और राज्जी के हुकम से सुन्दर साथ के उपर अब मेहर हुई और जितने औरंज जेब के सैनीक थे वो वहाँ से हट गए उदेपूर से पीछे हटे और धीरे धीरे माहल ठेक हुआ सुन्दर साथ के मन में प्रस्ना आता है कि कई बार हम जब चर्चा सुनते हैं तो इस बात को लेकर के मना किया जाता है कि राज्जी से कुछ मांगना नहीं चाहिए अब यहां इंद्रावती जी तो मांग कर रही है वस्तविक्ता क्या है वस्तविक्ता ये है कि हमें कभी भी राज्जी से अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी नहीं मांगना चाहिए अपने लिए यदि कुछ मांगे तो क्या मांगना है जैसा इंद्रावती जी कहती है, प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा, फेर फेर मागूं फेर. हमें राजी से उनका प्रेम मांगना है, राजी के न मिलने का दर्द मांगना है. हाँ जब कोई दूसरा व्यक्ति दुखी हो निश्वार्थ भाव से जब हम प्रार्थना करते हैं तो वाणी कहती है तहकीक अर्ज पहुंचते हैं जो भेजिये पाक दिल यदि हम पवित्र हृदे से किसी दूसरे के लिए प्रार्थना करते हैं निश्चित रूप से राज्जी तक पहुंचती है हाँ जब हम दुनिया की कोई मांग करते हैं राज्जे से वो मांग राज्जी पूरी नहीं करते हाँ यदि आत्म जागरिती से सम्मंधित कोई मांग है और सच्चे दिल से की जा रही तब तो ठीक है अब सुन्दर साथ कोई यदि ऐसा सोच रहे हैं कि ठीक है हम अपने लिए नहीं मांग सकते दो लोग मिल जाएंगे मैं तुम्हारे लिए मांग लूँगा तुम मेरे लिए मांग लेना तो यह इलम की चतुराई है बहुद्धिक चतुराई है राजजी आपके भाव को समझते हैं कि आप क्या चाहा रहे हैं आप क्या कर रहे हैं आपका action matter नहीं करता है उस क्रिया के पीछे की आपकी भावना मायने रखती है इसलिए हमें वानी के इन प्रकरणों को कभी भी ऐसे ब्लाकमेलिंग के तोर पर प्रयोग नहीं करना चाहिए हाँ कोई भी सुन्दर साथ अत्यन्त दुखी हो परेशान हो तो उनकी परेशानियों से निजाद पाने के लिए हम राज्जी से प्रात्ना कर सकते हैं और आज भी होता है जहां कहीं भी ऐसा संकट है माली जे कि किसी सुन्दर साथ का एक्सिडेंट होता है या किसी का ओप्रेशन होता है तो ऐसे समय में हम विरह के प्रकरणों का पाठ करते हैं हाँ किवल पाठ ही न करते हुए उसका भाव भी हम समझें तो क्यूंकि उसमें माहोल भी वैसा होता है दुख का माहोल होता है हमें संसार की वास्तविक्ता भी समझ में आती है और अपनी वास्तविक्ता भी समझ में आती है और दुनिया से तीवर वैरागे भी होने की बस ये ऐसा उन प्रकरणों को पढ़ना चाहिए, अब स्री जी की, स्री जी ने जो प्रार्थना की मुल्ट स्वरुप की तरफ, तो उस प्रार्थना को स्विकार करते हुए, सुन्दर साथ के उपर आया हुआ, जो कष्ट था, वो समाप्थ हो गया, उस समय, इबराहीम नाम क एक व्यक्ति स्री जी के दर्शन के लिए आया, और स्री जी की संगती से वो खुस भी हुआ, फिर दुबारा आया, अब लालदाह जी से जब उनकी मुलाकात होई, तो लालदाह जी क्योंकि वो मैनेजमेंट की सेवा करते थे, उनके दिमाग में हमेशा ये बात रहती थी, क जब मैनेजमेंट पढ़ाया जाता है, तो एक प्राथमिक सिक्ष्या उनको दी जाती है, कि यदि आपके पास एक ऐसी मसीन हो, जिसमें सो अलग अलग पूर्जे लगते हो, यदि आपके पास एक पूर्जा है, तो आपको बाकी निन्यानब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब् पूर्जा है तो आपको एक पूर्जा बनाना है क्योंकि एक भी पूर्जा नहीं रहा तब भी काम नहीं हो सकता एक मशीन में कितना भी बड़ी मशीन हो कितनी भी उसमें एक छोटे से नट बोल्ट का भी अपना महत्व होता है छोटे से स्क्रू का छोटे से स्प्रिंग का भ कौन सा कारिय ले सकते हैं उन्होंने इबराहीम को देखा इबराहीम की विशे में जाना तो पता चला कि इस से हम कुरान का अनुवाद करा सकते हैं उन्होंने एक कुरान की एक सुरत की टीका करवाई हिंदुस्तानी भासा में और स्री जी को सुनाया श्रीजी ने सुनते ही आनंदित हो करके कहा दिया कि आप पूरे कुरान का अनुवाद करा दिज्या लालदास जी ने उनको थोड़ा सा लालज भी दिया कि हम आपको कुछ वेतन भी देंगे अगले दिन से उसने अनुवाद करना शुरू कर दिया सबसे पहले उसने सोलवें पारे की टिका की, उसके दो प्रकरण की टिका जब हो गई, लालदाह जी ने स्रीजी को सुनाया, उसके बाद, अब स्रीजी बहुत अधिक प्रसन हुए और कहते हैं कि नहीं आगे और भी करना है, दिन में टिका की जाती थी, रात को वो पढ़ करक सुनाया जाता था, एक दिन रात को बैठे हुए थे, और कुरान की टिका करवा रहे थे, लालदाह जी और इबराहिम मिलकर टिका कर रहे हैं, स्रीजी पास में बैठे बैठे सुन रहे हैं, टिका करते करते, इबराहिम ने कहा कि ये तो किसी राबसी ने, इसमें कलम चला द है देखिए इसलाम में विशेशुरुप से दो संप्रदा है वैसे तो 72 है पर विशेशुरुप से दो है एक है सिया एक है सुन्नी जो सिया वर्ग है उनको माना जाता है कि ये बहिस्कृत है सुन्नियों से वहिस्कृत किये गए और जो सुन्नी संप्रदाय है उनके विशेश में सिया सूचते हैं कि ये वहिस्कृत है दोनों एक दुसरे को राफजी सब्द का प्रयोग करते हैं राफजी का साब्दिक अर्थ होता है जो राह से भटक गया हो या भटका हुआ तो अब इबराहिम क्योंकि सुन्नी था कुरान की टिका करते करते उसको एक ऐसी बात मिली जिसको पढ़ करके उसने कहा कि ये तो किसी भटके हुए व्यक्ति ने लिखा किसी उसके हिसाब से किसी सिया ने टिका की है स्री जी ने कहा पढ़के तो सुना वो क्या लिखा है तो इबराहिम ने क्या कहा कहते हैं कि तब कहया इबराहिम ने जो सुन्नी मुसल्मान महम्मद की उम्मत के अरजी न पहुँचे कान क्या क्या रहे कि कुरान में लिखा हुआ है कि जो सुन्नी मुसल्मान होगा उसकी कोई भी अर्जी खुदा तक नहीं पहुचेगी उसके इसाब से क्या लगा कि ये किसी सिया ने लिखा है क्योंकि सुन्नी वो किसको समझते हैं जिसने सुन्नत करा रखा हो जबकि यहां सुन्नी का तात्पर यह है जो इमान में द्रिड रहे सुनते ही जो द्रिड द्रिडता पुर्वक इमान लेकर क्या है स्रीजी ने कहा नह इसमें गलत कुछ नहीं लिखा है जैसा लिखा है तुम वैसे ही टीका करो क्योंकि वास्तविक्ता क्या थी अभी थोड़ी देर पहले ही हमने प्रसंग सुना कि स्रीजी ने किस तरह से अरजी करी यहाँ वास्तविक्ता यह है कि जो कोई सचे दिल से परमात्मा से प्राथना करता है उस तक तो केवल प्राथना ही पहुंचती है चाहे हम भोग लगाएं चाहे हम आरती करें कुछ भी करें उस तक तो कुछ पहुंचने वाला नहीं है और क्योंकि कुरान का प्रसंग चला है, एक प्रसंग आता है कुरान में, जिसमें ये कहा गया है, कि खुदा तक न गोस्त पहुंचता है, गोस्त मतलब मांस न हड़ी पहुंचती है, न चर्बी पहुंचती है, न खून पहुंचता है, कुछ भी नहीं पहुंचता है, उस तक तो सच्चे दिल से किया गया तकवा पहुंशता है मतलब उसकी इबादत पहुंशती है प्राथना पहुंशती है अब थोड़ी देर पहले हमने चोपाई सुनी कि तहकीक अर्ज पहुंचत है जो भेजिये पाक दिल तो यहां भी वही प्रसंग है कि जो लोकिक कामना होगी ल जितने भी सच्चे भक्त हुए परमात्मा के इस दुनिया में जो संचार में भी भक्त हुए जिनको भले ही परमात्मा की पहचान नहीं है पर जिन जिनको भी वो अपना आराध्य मानते रहे हैं उन सब का जीवन कष्ट प्रद रहा है लोकिक सुकुने नहीं मिला है कश्ट मई तपो मई जीवन रहा है तो यही बात यहाँ पर चल रही थी तो स्रीजी ने कह दिया कि यहाँ पर जो कटरपन थी सुन्नी मुसलमान है उनकी बात नहीं हो रही है यहाँ तो ब्रह्म्य स्रिष्टियों की बात हो रही है इसलिए तुम इदर उदर सब्द मत करो जैसा लिखा है वैसा ही अनुबाद कर दो और तुम्हारे अंदर अभी वो अवकात नहीं है तुम्हारी वो छ्यमता नहीं है कि इसकी बात को तुम समझ सको इस तरह से स्रीजी ने उनको सब्द में कह दिया अब वहीं पास में एक चबूत्रे पर स्रीजी टीका पढ़ने के लिए बैठ गए जिसमें सुन्दर साथ की ही बीतक लिखी हुई थी जिनको देख करके कहते हैं अब अपनी बात के सबविद भयकारज अब तुम्हें करना कच्छुना पड़े रही न कोई गरज स्रीजी सुन्दर साथ को कहते हैं कि सुन्दर साथ जी अब आपको और कुछ करने की आउसिक्ता नहीं है क्योंकि सनन्द की वानी का आउतरण हो चुका है और यहां कुरान का अनुवाद भी किया जा रहा है तो वेद और कतेब को एक करने के लिए अब और कुछ करने की आउसिक्ता नहीं है अब हमारा कारिय बन गया है अब यह सब साथ को लिखो खुस खबर मेहर भई स्री राज की सु लिखी तुम उपर स्रीजी ने लालदाह जी को यहादिश दे दिया के लालदाह जी आप सभी सुन्दर साथ को यह सुभ समाचार दे दो कि राज्य की महर से अब कुरान की भी टिका हिंदुस्तानी भासा में हो चुकी है अब हमें केवल वेद और कतेब को एक करने के लिए प्रयास करना है हमारे पास है पर इसको हमें दूसरों तक महोचाना है यह संदेश सब सुन्दर साथ को दे दीजी और बताईए कि पूरे विश्व को तार्तम ज्यान के माद्यम से एक करने का समय आ गया है इस तरह से लालदाश जी को पत्र लिखने का आदेश दिया आगे किस तरह से अब इबराहीम के मन में दज्जाल आता है उसके मन में पाप आता है वो कैसे जाकर दूसरे सैनिकों को भटकाता है और किस तरह से अब इबराहीम के द्वारा सैनिकों को भटकाए जाने पर सैनिक जगह जगह पर सुन्दर साथ को ढूणते फिरते रहते हैं और सुन्दर साथ को अब छिपते हुए भिख्षा मांग करके गुजारा करने की नौबत आती है इस प्रसंग को सुनेंगे हम कल अभी के लिए समय पुरा होता है जो पैदो रहिए अब एसब साथ को लिखो खुस खबार मेहर भाई स्री राज की सो लिखी तुम उपार सो लिखी तुम उपार बोलो स्री प्राणनात बोलो स्री सत्गुरु महरा पढ़ाज लिखी झाल झाल